नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अर्पित और एक बार फिर से आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश की राज्यसभा सीटों के लिए चुनाव कल होने वाले हैं और यहाँ पर कुल 10 राज्यसभा सीटें हैं, जिस पर भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी ने 11 प्रत्याशी उतार दिए हैं। इसमें से समाजवादी पार्टी ने तीन और भारतीय जनता पार्टी ने आठ प्रत्याशी उतारे हुए हैं। पहले भारतीय जनता पार्टी ने सात प्रत्याशी ही उतारे थे, लेकिन बाद में उन्होंने एक और उतार दिया और अब मुकाबला काफी रोचक हो गया है। इसके पीछे वजह यह है कि राज्यसभा में एक सीट पाने के लिए सैंतीस विधायकों के वोट की आवश्यकता होती है। तो अगर देखा जाए तो तीन प्रत्याशियों को जिताने के लिए समाजवादी पार्टी को सैंतीस गुणे तीन यानी कि 111 वोटों की जरूरत है। वहीं पर इस समय समाजवादी पार्टी के विधानसभा में 108 विधायक मौजूद हैं। उनमें से भी इरफान सोलंकी और रमाकांत यादव, ये दो लोग जो हैं ये जेल में हैं, जिस वजह से ये वोट देने नहीं पहुंच सकते। तो जब ये वोट देंगे नहीं, इनका वोट होगा नहीं, तो आप 108 में दो घटा सकते हैं। तो समाजवादी पार्टी के पास 106 वोट हैं। इसके पहले अखिलेश यादव जी की मुश्किलें बढ़ा दी थी अपना दल कमेरावादी की नेता पल्लवी पटेल ने, जब उन्होंने कहा था कि वो रंजन और बच्चन को वोट नहीं देंगी क्योंकि वो पीडीए से नहीं आते हैं। और जब अखिलेश यादव जी समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष दावा करते हैं कि वो पीडीए का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, पीडीए की आवाज़ उठा रहे हैं, तो उन्होंने जो प्रत्याशी चुने हैं वो पीडीए के क्यों नहीं हैं? रंजन और बच्चन, जया बच्चन दोनों ही लोग जनरल कैटेगरी से आते हैं, जबकि इसमें जो रामजी सुमन हैं वो एक दलित कैटेगरी से आते हैं, उनका किसी ने विरोध नहीं किया हुआ था। तो एक वक्त तो कठिनाई बढ़ गई थी, लेकिन अब पल्लवी पटेल की नाराज़गी समाप्त हो चुकी है। उनका पूर्ण विश्वास है। उन्होंने बल्कि कहा भी कि अखिलेश यादव उनके बड़े भाई जैसे हैं, डिम्पल उनकी भाभी जैसी हैं, और वो जिस संस्कृति से आती हैं वहाँ पर बड़े भाई और भाभी को माता पिता का दर्जा दिया जाता है। तो अब इसमें कोई संदेह नहीं बचा है कि पल्लवी पटेल राज्यसभा में समाजवादी पार्टी के लिए वोट करेंगी। तो अभी भी 108 विधायक थे, दो जेल में है, नहीं आ सकते, और पल्लवी पटेल वोट देंगी तब भी 106 ही हुए, यानी कि पांच विधायक अभी भी कम हैं। लेकिन अब कांग्रेस से जब जो है गठबंधन हो गया है और विधानसभा में दो विधायक कांग्रेस के भी हैं, तो ऐसी स्थिति में 106 दो आठ, 108 विधायक, 108 वोट मौजूद हैं, तीन अभी भी कम पड़ रहे हैं। इसीलिए अखिलेश यादव ने यहाँ पर कोशिश की है, उन्होंने एक प्रयास किया है अपने बिगड़े हुए संबंधों को सुधारने का रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया के साथ। राजा भैया कुंडा से विधायक हैं और उनकी पार्टी में उनके अलावा एक और विधायक हैं जो कि बाबागंज तहसील से आते हैं। तो इस तरह से दो वोट उनके पास हैं। अब ऐसी स्थिति में जब एक एक वोट के लिए लड़ाई चल रही है, तीन वोट चाहिए, दो वोट राजा भैया की पार्टी से आ सकते हैं, तो इस तरह से 110 पहुंच जाएंगे, तब भी एक वोट कम होगा। लेकिन राजा भैया वाले मामले में भी एक पेंच है। पेंच ये है कि अखिलेश यादव जी का संबंध कभी भी राजा भैया से अच्छा नहीं रहा है। राजा भैया जी ने हालांकि खुद कहा कि समाजवादी पार्टी उनके लिए एक पार्टी नहीं बल्कि उनका अपना परिवार है, क्योंकि अपने 27 साल के राजनीतिक करियर में वो 20 साल समाजवादी पार्टी से जुड़े रहे हैं। समाजवादी पार्टी ने उन्हें उत्तर प्रदेश में मंत्री बनाया, बड़े-बड़े पद दिए। एक समय तो वो पांच विभागों का मंत्रालय संभाल रहे थे, पांच मंत्रालय थे उनके पास। लेकिन तभी से बुरा संबंध भी शुरू हुआ अखिलेश यादव और राजा भैया के बीच में, जब यहाँ पर कुंडा में सीओ जियाउल हक की हत्या हो जाती है। उनकी हत्या होने के बाद उस समय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे उत्तर प्रदेश के, और दोनों लोगों के बीच टकराव बढ़ने लगा, क्योंकि रघुराज प्रताप जी के ऊपर दबाव बढ़ रहा था कि वो त्यागपत्र दे दें, जिसके लिए वो तैयार नहीं थे, क्योंकि उनका कहना था कि मेरा इस मामले में कोई रोल नहीं है तो मैं क्यों त्यागपत्र दूं। फिर इस तरह से संबंध बिगड़ते गए और राज्यसभा चुनाव में जिस वक्त अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे, राजा भैया ने भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट दिया था, जबकि उनका गठबंधन तब जो है समाजवादी पार्टी के साथ था। तो अगर अखिलेश यादव बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं इसी संबंध पर, तो उन्हें धोखा मिल सकता है, मुंह की खानी पड़ सकती है, क्योंकि राजनीति है भाई, क्यों अगर कोई फ़ायदा होगा राजा भैया को तभी तो वो वोट देंगे। आपने देखा किस तरीके से पल्लवी पटेल ने अखिलेश यादव पर दबाव बनाया, जबकि वो तो गठबंधन का हिस्सा थी। राजा भैया का तो बहुत अच्छा संबंध है भारतीय जनता पार्टी से, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से। तो ऐसे में जो है इस बात की संभावना मुझे नहीं दिखती कम से कम कि राजा भैया समाजवादी पार्टी के पक्ष में मतदान मत करेंगे। लेकिन एक बात यह भी सच है कि भारतीय जनता पार्टी जब से पूर्ण बहुमत वाली सरकार लेके आ गई है तो राजा भैया के राजनीतिक कद में जो है गिरावट आई है, क्योंकि जब पहले पूर्ण बहुमत वाली सरकारें ना रहती थीं तो यहाँ पर जो है, या पूर्ण बहुमत वाली सरकार तो रहती थी, लेकिन समाजवादी पार्टी के समय में राजा भैया की जो हनक थी, उनका जो राजनीतिक रसूख था, कद था, अब भारतीय जनता पार्टी के सरकार में उनका वैसा महत्व नहीं है। व्यक्तिगत संबंध भले ही बहुत अच्छे हैं, तो ये भी हो सकता है कि वो समाजवादी पार्टी के पक्ष में वोट दे ही दें। इसके अलावा लेकिन अगर दे भी देते हैं तब भी आपके वोट कितने हो रहे हैं, 106 प्लस दो कांग्रेस के आठ और राजा भैया के दस, एक वोट अभी भी कम पड़ रहा है। तो राष्ट्रीय लोक दल के नौ विधायक हैं। यहाँ पर राष्ट्रीय लोक दल अब भारतीय जनता पार्टी के साथ जा चुका है, लेकिन इन नौ विधायकों में से तीन विधायक अखिलेश यादव के करीबी बताए जा रहे हैं। ये पहले समाजवादी पार्टी में ही थे और खुद अखिलेश यादव ने उन्हें कहा था राष्ट्रीय लोकदल के चिन्ह से चुनाव लड़ने के लिए। तो इस बात की संभावना जताई जा रही है कि अखिलेश यादव इन लोगों के संपर्क में हैं और इन लोग समाजवादी पार्टी के पक्ष में वोट दे सकते हैं। अगर ऐसा हो जाता है तो 113 वोट हो जाएँगे और आसानी से समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी चुन लिया जाएगा। लेकिन अब क्या होगा, इसे अच्छी तरह से समझने के लिए भारतीय जनता पार्टी के गणित को भी समझना होगा। भारतीय जनता पार्टी ने आठ प्रत्याशी उतारे हैं। आपको पता है कि एक सीट के लिए तीन विधायकों की जरूरत है, सैंतीस विधायकों की जरूरत है, तो आप आठ से सैंतीस का गुणा करेंगे तो दो सौ छियानवे वोटों की जरूरत है इन सभी लोगों को जिताने के लिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के पास कुल वोट हैं दो सौ पचासी। दो सौ पचासी कैसे? भारतीय जनता पार्टी के खुद के विधायक विधानसभा में दो सौ बावन हैं। अगर हम विधानसभा के गणित को समझ लेंगे तो ज़्यादा आसानी होगी। भारतीय जनता पार्टी के दो सौ बावन विधायक हैं, अपना दल के तेरह विधायक हैं, राष्ट्रीय लोक दल के नौ विधायक यहाँ पर और हैं। इसके अलावा निषाद पार्टी के छह विधायक हैं, सुबह सपा जो कि ओम प्रकाश राजभर की पार्टी है, सुहेल देव भारतीय समाजवादी पार्टी, इसके पाँच विधायक हैं। इसमें मैं अब्बास अंसारी जी को शामिल नहीं कर रहा हूं, तो पाँच विधायक हैं और राजा भैया के भी दो विधायक हैं। अगर तो दो सौ पचासी ये हुए, इसमें जो दो और जोड़ देंगे राजा भैया के विधायक तो दो सौ सत्तासी हो जाते हैं। अगर राजा भैया भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट कर भी देते हैं, समाजवादी पार्टी के साथ नहीं जाते हैं, तब भी दो सौ सत्तासी ही वोट बन रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के, जो कि दो सौ छियानवे से नौ कम है। तो ऐसे में राजा भैया का ज़्यादा महत्व समाजवादी पार्टी के लिए है, उतना भारतीय जनता पार्टी के लिए नहीं है, क्योंकि वो जिता नहीं सकते हैं भारतीय जनता पार्टी को। तो नौ वोट अभी भी कम पड़ रहे हैं। एक विधायक बसपा का है, लेकिन ये जो बसपा के विधायक हैं ये भाजपा के काफ़ी करीब हैं। न केवल भाजपा के काफ़ी करीब हैं, बल्कि भाजपा ने अपने आठवें प्रत्याशी के रूप में जिस नाम का चयन किया है वो बहुत महत्वपूर्ण है। इन्होंने संजय सेठ को उतारा है अपने आठवें प्रत्याशी के रूप में, जो कि एक पुराने समाजवादी हैं। भारतीय जनता पार्टी का इसके पीछे ऐसा सोचना है कि क्योंकि संजय सेठ एक पुराने समाजवादी हैं तो उनके समाजवादी पार्टी के विधायकों से अच्छे संबंध हैं, अच्छा ताल्लुक है, और ऐसे में वो समाजवादी पार्टी के विधायकों में सेंध लगाकर अपनी तरफ उन्हें ला सकते हैं, उन्हें मना सकते हैं अपने लिए वोट करने के लिए।
काफ़ी पैसे वाले भी हैं संजय सेठ, तो ऐसा कर भी सकते हैं। तो नौ वोटों की सेंधमारी करना लेकिन फिर भी आसान नहीं होगा इनके लिए। तो ऐसे में मुझे लगता है कि अखिलेश यादव यहाँ पर चुनाव जीतने जा रहे हैं। कल समाजवादी पार्टी के तीन प्रत्याशी जीतेंगे और भारतीय जनता पार्टी के सात विधायक ही जीत पाएंगे। उनके आठ, आठवें प्रत्याशी को हारना पड़ेगा। संजय सेठ राज्यसभा नहीं पहुंच पाएंगे। तो इस मामले में आपको क्या लगता है, क्या अखिलेश यादव अपने सभी प्रत्याशियों को जिताने में सफल होंगे या नहीं? ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आपको क्या लगता है कि राजा भैया किसके पक्ष में वोट करेंगे, समाजवादी पार्टी या भारतीय जनता पार्टी? तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।